Hello friends, welcome back to my channel. कैसे सब लोग? उम्मीद करते सब लोग बहुत अच्छे होंगे। चलिए देख लेते हैं आज के हमारे यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स, जिसको देखने के बाद हम इसको घर पे जरूर ट्राई करेंगे क्योंकि बहुत ही यूजफुल है और पैसा तो बिल्कुल लगने वाला नहीं है और हमें बहुत ही मदद मिल जाएगी। मुझे थोड़ा सा भी पसंद आए तो ऐसे ही बने रहिए, प्यार देते रहिए और हाँ, पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और फैमिली में शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो प्लीज एक सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहला टिप्स मेरा यहाँ पे देखिए, रुई ले आई। रुई से हम तरह तरह के काम करते हैं। तो यहाँ पे मैं आज बहुत ही सिंपल तरीका बता रही हूँ जिससे आप दो तीन काम तो कर ही सकते हैं। आगे दिवाली आ रही है तो चलिए आज हम बहुत ही बढ़िया काम करते हैं। तो यहाँ पे मैंने रुई को इस तरह से लंबाई पे रख रही हूँ और यह है हमारी जो स्क्यूअर है, जो हमारी टिक्का करने वाली स्टिक है। हमें यहाँ पे पतला स्टिक नहीं, नहीं लेना है। ये क्यों बना रही हूँ आपको बताऊंगी, आप वीडियो में बने रहिए। तो यहाँ पे इसी स्टिक से मैं रुई की बाती बना रही हूँ। ये आप अपनी मर्जी के हिसाब से मोटा स्टिक ले सकते हैं, नहीं तो पतला स्टिक ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मोटा स्टिक ले, ले रही हूँ एक अच्छी वाले पर्पज में। तो चलिए देख लेते हैं क्या करने वाले हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ा ज़्यादा कर लीजिए, हमें बहुत ज़रूरत होती है ये का, घर के काम में। और चलिए इसको मैंने बना ली, थोड़े बहुत बना लिए आपको दिखाने के लिए। तो नेक्स्ट स्टेप मेरा यहाँ पे ये है कि एक कैंडल ले आई और कैंडल को हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसको तोड़ते हैं, नहीं तो ऐसे ही करके इसको चूल्हे पे बिठा लेते हैं। इसको क्या करेंगे, देखिए मेरा बिठ नहीं रहा है तो मैं यहाँ पे इसको थोड़ा इसको तोड़ के डाल रही हूँ। तो पहले हम चूल्हे पे कैंडल को अच्छे से मेल्ट करते हैं। देखिए मेरा कैंडल यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो गया। तो चलिए इसको करना क्या है, आपने ऐसा आइडिया बिल्कुल नहीं देखा होगा, बहुत ही यूनिक आइडिया है। आप एक बार घर पे ट्राई कीजिए, बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। तो हमने जो ये कैंडल मेल्ट किया था उसी कैंडल को मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। ऐसे बर्तन में डालेंगे जो हमें यूज नहीं करना है खाने पीने में। तो देखिए मैंने प्लास्टिक की कवर में डाला है और इसके बाद जो हमने बाती बनाया था, मोटा मोटा बाती बनाया था, इसको मैं इस कैंडल में डाल रही हूँ, कैंडल की पानी में। तो हमें करना क्या है, इसको यूज कैसे करना है ये जरूर देख लीजिए आप। इसको देखने के बाद आपको बड़ा मजा आएगा, आप जरूर करेंगे और ये फायदा ही फायदा है, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हम इसको डुबा के रख लेते हैं, इसको 15-20 मिनट छोड़ते हैं और इसके बाद हम चेक करेंगे ये अपनी काम किया है कि नहीं है। तो इस तरह से हाथ मत लगाए, इस तरह से सिक्स स्टिक से कीजिए ताकि कैंडल गर्म होता है, हमें चोट वोट लग जाए, हाथ वाथ जल जाए, इससे सावधानी रहे। आप अपने हिसाब से कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे मेरा क्या, ये जो मैंने कैंडल डाला था 20 मिनट बाद ये अच्छे से टाइट हो गया है। तो ऊपर से थोड़ा थोड़ा रुई की बाती रह गया है, इस पे नहीं लगाई मैंने। तो देखिए ऊपर से थोड़ा मैंने डाला नहीं था। इसको हम मल्टीपर्पज में यूज कर सकते हैं। एक तो हम दिया में इसको इस तरह से रख के यूज कर सकते हैं। दिवाली में हमें तरह तरह की चीजें चाहिए होता है, हम बाजार से तरह तरह की चीजें खरीद के लेकर आते हैं, लेकिन महंगा तो बहुत होती है, कंट्रोल भी नहीं कर पाते हमारे खर्चे के ऊपर। तो देखिए अगर हमें छोटी वाले कैंडल चाहिए और हमें नहीं मिल रहा है, हम इस तरह से घर पे थोड़ा बहुत करके रख लेते थे।
और देखिए ये छोटी वाली कैंडल की काम हो गई, जो पतला पतला कैंडल आता है उसी का काम ये कर गया। देखिए एक तो दिया हो गया, कैंडल हो गया, टू इन वन काम हो गई, बहुत ही बचत हो गई और हेल्पफुल भी हो गया। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला hacks हमारी और भी हेल्पफुल है। तो यहाँ पे मैंने छन्नी ले आई, चाय की छन्नी है। तो यहाँ पे मौली धागा जो हम भगवान की पूजा में इस्तेमाल करते हैं। मौली धागा को आप किस तरह के काम पे यूज करते हैं प्लीज कमेंट में बताएं, लेकिन मौली धागा के काम तो हम मल्टीपर्पज में यूज करते हैं। यहाँ पे मौली धागा जो लेकर आई और इस पे छन्नी के पीछे वाले हिस्से में हम इसको बांध देते हैं। हमें जितनी चाहिए मैं उस यहाँ पे उतनी ही लूंगी। आप मुझे अगर बड़ा चाहिए मैं बड़ा लूंगी, छोटा चाहिए तो छोटा लूंगी। तो चलिए यहाँ पे मैंने तोड़ लिया। देखिए यहाँ पे मुझे जितने चाहिए था मैंने ले लिया। तो इसको हम क्या करेंगे, हाथ से इसको दोनों हाथ से इसको अच्छे से मोड़ेंगे ताकि ये अच्छे से ट्विस्ट हो जाए। तो, तो पहले हमें इसको एक जगह पे स्टिक करके रखना होगा। तो चलिए यहाँ पे एक जगह मैंने बांध लिया एक साइड और दूसरी दूसरी साइड को फिर से लेकर आ रही हूँ। इसको मैं इक्वल बना रही हूँ सेम सेम, ताकि एक ये लंबाई में रह जाए। देखिए यहाँ पे मैंने फिर से इसका ले आई और यहाँ पे मैं इसको बांध लेती हूँ। अगर आपको डबल नहीं करना है तो आप सिंगल में भी कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे डबल करना है तो मैं यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे रख ली। और चलिए इसको रखने के बाद हम उसकी दूसरी पार्ट को हम इससे हाथ से ट्विस्ट करते हैं। देखिए हाथ से हमें जब भी हमारे पास कोई नहीं हो तो हमें किसी की हेल्प चाहिए तो हम इस तरह से अपनी मदद खुद हम कर सकते हैं। घर पे जो सामान है हम उसी से हमारी मदद मिल जाएगी हमें। तो यहाँ पे मैंने बांध के हमने ट्विस्ट कर ली। तो देखिए कितने अच्छे से हमारे ये जो काम है बन गया। अब चलिए हम इसको निकालते हैं। आप चाहे तो इसको फिर से फोल्ड करके थोड़ा मोटा बना सकते, मुझे नहीं बनाना है। मैं इसको क्या करूंगी अभी निकालूंगी, मैं मुझे ज्यादा मोटा नहीं करना है। तो चलिए अब, अब हम इसको निकाल देते हैं। निकालने के बाद यहाँ पे देखिए मेरा कितने अच्छे से ये आ गया। तो अभी हमें करना क्या है, हमें तरह तरह के काम पे हमें इस्तेमाल करना होता है। तो देखिए मौली धागा को इधर उधर पड़े रहते हैं तो इसको आज हम इस तरह से बहुत ही यूजफुल काम में इस्तेमाल कर लेते। हम क्या करेंगे, इस तरह इतना मोटा तो नहीं करना है, दिखा रही हूँ। ट्विस्ट करने के बाद ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो चलिए पहले इसको एक साइड पे गांठ लगा लेते हैं। गांठ लगाए इसलिए क्योंकि हमने बहुत ज्यादा ट्विस्ट कर लिया है, ये खुल जाए खुल ना जाए इसलिए हमने गांठ लगाया। बीच बीच में थोड़ा गांठ लगा लीजिए और कहीं मौली धागा खुल ना जाए। अगर नहीं खुल रहा है तो आपको गांठ लगाने की जरूरत नहीं है। अगर हमने ज्यादा ट्विस्ट किया है तो थोड़ा बहुत गांठ लगानी हो, नहीं तो ये फिर से ट्विस्ट होके खुल जाएगा। तो चलिए हमने यहाँ पे जितनी गांठ लगानी हो और साइज आपको अपने हिसाब से देख लीजिए, छोटा बड़ा कुछ भी इस हिसाब से हम गांठ लगाएंगे, नहीं तो ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं काट लेती हूँ। छोटे छोटे यूजफुल टिप्स है जो हमें मदद मिल जाती है। इस दिवाली आप इस तरह से जो करेंगे आपको बाजार से बहुत कुछ सामान आपको खरीदना नहीं पड़ेगा, घर पे ये बन जाती है। कुछ कुछ चीजें हमें समय की कमी की वजह से हम बाहर से लेकर आते हैं और पैसे दिवाली के दिन जो शॉपिंग करते हैं, पूजा के सामान, इतना पैसा होता है कि चकरा जाते हैं हम, क्या करें। तो चलिए कुछ ना कुछ तो पैसों की बचत हो जाएगी इस तरह से काम से। देखिए मैंने बना लिए, हमने घर पे इस तरह से आप बैठने के टाइम पे बना सकते हैं, टीवी देखने के टाइम पे। तो देखिए इसको इस तरह से हम दिवाली में हम क्या करते हैं, पंचमुखी दिया जलाते हैं और इसको हमें अखंड जोत भी, जोत में भी लगाते हैं। जो रुई की बाती से बहुत ही अच्छा ये जल जाता है। एक्स्ट्रा हमें खरीदना नहीं पड़ेगा, जो घर पे सामान है हम उसी से बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से मौली धागा से हमने बना लिया, कितना सुंदर दिख रहा है और कितनी अच्छी लग रही है, जैसे कि हमें बाहर से लाना नहीं पड़ रहा है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला टिप्स तो और ही हेल्पफुल है। तो चलिए यहाँ पे घर पे जो भी बॉटल है, जो फेंक देते हैं, कटिंग बॉटल है, कुछ भी है, तो यहाँ पे मैंने एक बॉटल ले ली। तो बॉटल का आप अपने हिसाब से काट लीजिए। मैंने यहाँ पे छोटा सा पीस निकाल रही हूँ, स्क्वायर हिसाब में छोटा सा पीस निकाल रही हूँ। बहुत ही यूजफुल चीज़ है और आप इसको अगर करेंगे बहुत ही अच्छा लगेगा। और चलिए यहाँ पे मैं दोनों पार्ट में इसको काट लेती हूँ। बेटा थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे दोस्तों, ऐसे ही बने रहिए और प्लीज़ एक लाइक दीजिए। लाइक देने में कोई तो पैसा भी नहीं लगता है और लाइक देने में प्लीज़ कंजूसी मत कीजिए। अगर चैनल में नहीं है तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमें नए नए टिप्स देखने को मिले और हमारे घर के काम बहुत ही आसान बन जाए। तो देखिए मैंने एक जो बॉटल मैंने काटा था, छोटा सा पार्ट काटा था, इसको थोड़ा सर्कल में करके बीच में से थोड़ा छेद कर ली चाकू से। तो बीच में से छेद करना हमें बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए नेक्स्ट काम हम क्या करते हैं, घर पे हमारी जो कांच की कटोरी होती है, कांच की कटोरी और यहाँ पे बच्चों के जो कलर्स होते हैं, एक्रिल कलर नहीं तो हमारे पैलेट कलर, कुछ भी कलर हो, आप पे ये ट्यूब वाले कलर कुछ भी हो आप ले सकते हैं। आपके चॉइस के हिसाब से आप डिफरेंट कलर भी आप डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा कलर डाल के और यहाँ पे सादा पानी डाल दी। आप कलर अगर हम इसमें मिला रहे तो थोड़ा और अट्रैक्टिव करने के लिए हम अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं और बना भी सकते हैं। तो देखिए मैंने कांच के बर्तन में ली है, आप चाहे तो दिया में ले सकते हैं, कोई अच्छे वाले बर्तन में भी ले सकते हैं। और इसमें आप अपने हिसाब से तेल डालिए, पूजा की तेल डालिए और नारियल तेल डालिए, कुछ भी आप अपने हिसाब से डाल लीजिए। तो चलिए जो ना हमने ये बोतल को काटा था उसके बीच में हम ये रुई की बाती डाल देते हैं। इसमें देखिए हमें बहुत ही मदद मिल जाती है। देखिए इस दिवाली हम तरह तरह की चीज़ें खरीद के लेकर आते हैं, क्यों ना हम घर पे छोटा छोटा काम कर ले ताकि हमें बहुत ही मदद मिल जाए। देखिए दोस्तों बिना पैसे में, बिना खर्चे में, बिना कुछ किए हुए बाहर ना गए, हमारे कितने सुंदर डेकोरेशन का चीज बन गया। दिवाली में water candle हम लोग इस्तेमाल करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। इसको हम बाजार से खरीद के लेकर आते हैं, बहुत ही महंगा, दिवाली के दिन तो बहुत ही महंगा होता है। तो देखिए अपना क्रिएटिविटी से कितने सुंदर बना लिए। आप अपने हिसाब से थोड़ा ज्यादा बना लीजिए, दिवाली में डेकोरेशन कर लीजिए। कैसा लगा आज का वीडियो? I hope थोड़ा सा हेल्पफुल लगे तो ऐसे ही बने रहिए, प्यार देते रहिए। चलिए मिलते हैं कल के अच्छे वाले टिप्स एंड ट्रिक्स में। तब तक के लिए दोस्तों take care and bye bye.